Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ मटर पनीर की रेसिपी, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट होती है और मैं इसे किस तरह से बनाती हूँ ताकि ये एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में बने, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए इंग्रेडिएंट्स चेक कर लेते हैं। सबसे पहले हमें क्या चाहिए, ये है कुछ पीसेस अदरक के, आपको अदरक लेने हैं, कुछ मिर्ची, उसके बाद काजू, कटे हुए ऑनियंस, उसके बाद हरी मटर कच्चे और कुछ लहसुन की कलियाँ। ये है फ्रेश क्रीम या दही, आपके पास जो भी अवेलेबल हो। चॉप किए हुए टमाटर, उसके बाद पनीर के टुकड़े स्लाइसेस, हरी धनिया, उसके बाद तड़का के लिए आपको चाहिए करी पत्ता, तेज पत्ता, राई, जीरा, इलायची और काली मिर्च। इसके बाद मसालों में चाट मसाला थोड़ा, पनीर मसाला, हल्दी, उसके बाद थोड़ा गरम मसाला और हींग। तो ये सारी चीज़ें हमें मसाले के लिए लगेंगी, जो कि हमें फ्राई करते वक्त डालना है। तो सबसे पहले हम मटर को थोड़ा उबाल लेंगे। मटर को मैंने यहाँ उबाल के थोड़ा साइड में रख लिया। अब पैन लेना है आपको। पैन में आपको ऑयल डालना है। ऑयल कम से कम पाँच से छः टीस्पून डालना है। ऑयल ज़्यादा डालना है। उसके अंदर सारे तड़के के जो मैंने मसाले बताए वो सभी एक साथ डाल देना है। ये हल्का सा पक जाए, हल्का सा भून जाए, इसमें थोड़ी खुशबू आने लगे, तब इसके अंदर आपको डालना है ये सारे मसाले जो मैं अभी आपको बता रही हूँ। ग्राइंड करने के लिए आपको लेना है अदरक, मिर्ची, लहसुन और चॉप किया हुआ ऑनियन। ये सारों को पहले ग्राइंड कर लेना है, अच्छे से पीस लेना है हल्का पानी डाल के। तो यहाँ हमने पीस लिया। अब इन मसालों को हमें इस तड़के में डालना है। इसे अच्छी तरह से चलाना है, मतलब भूनना है, हल्का ब्राउन हो जाए ताकि इसके अंदर से जो एरोमा खुशबू है वो अच्छे से हो जाए। उसके बाद हमें डालना है सारे मसाले जो हमने आपको दिखाए, पनीर मसाला, हल्दी और हींग एंड ऑल। उसके बाद हमें इसे कम से कम दो से तीन मिनट ढक देना है। फिर हमें पेस्ट रेडी करना है टमाटो का, काजू और हरी धनिया का। इसका पेस्ट हमने यहाँ रेडी कर लिया। अब इस पेस्ट को हमें इसके अंदर डालना है और फेंट लेना है। उसके बाद हमें डालना है फ्रेश क्रीम या फिर दही। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम नहीं है, दही डाल रहे हैं, तो इसे अच्छी तरह से इसी तरह से फेंटिए जैसे मैं इसके अंदर फेंट रही हूँ। तो दही डालते वक्त हमें ध्यान में रखना है कि हमें फेंटना है, ना कि नहीं तो वो फट जाएगी। उसके बाद हमें पाँच मिनट के लिए ढक देना है ताकि सारे मसाले पक जाए। जैसे इसमें दिखा रही हूँ मैं आपको, तेल ऊपर आ जाए, आ गया तो समझ लीजिए सारे मसाले पक चुके हैं। और कितना थिक चाहिए आपको उस हिसाब से पानी डालिए। मटर पनीर ज़्यादा पानी जैसी नहीं होती है, थिक होती है।
तो इसके अंदर कम पानी डालिए। उसके बाद यहाँ पनीर डाल दीजिए और जो उबाले हुए मटर थे उसे डाल दीजिए। पनीर को आप फ्राई करके भी डाल सकते हैं, मगर हम यहाँ पे रेस्टोरेंट स्टाइल में बना रहे हैं जहाँ पनीर को फ्राई नहीं किया जाता। उसके बाद लास्ट में हमें डालना है नमक और फिर हमें पाँच मिनट के लिए ढक देना है। उसके बाद इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने इसकी प्लेटिंग कर ली है लाल मिर्च के साथ और ऊपर हमने इसमें फ्रेश क्रीम डाला है, हल्का सा बटर। तो कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन प्रेस कर लीजिए ताकि आप मेरी कोई वीडियो मिस ना कर सकें। Bye bye.